जय हिंद, मैं अमित कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार rankers gurukul में। तो कैसे हैं आप सब? सभी बच्चे कमेंट करके बताएंगे आप सब कैसे हैं। सभी को गुड मॉर्निंग, सभी को सुप्रभात। और आपकी क्लास हो चुकी है स्टार्ट। बहुत ही शानदार और जबरदस्त आज की क्लास अपनी होने वाली है, क्योंकि आज का करंट अफेयर और पूरे वीक में हमने जो पढ़ा है उसका करंट अफेयर हम इस क्लास में पढ़ेंगे। बहुत ही शानदार तरीके से हमारा इस क्लास का उद्देश्य क्या होगा, रिविजन कराना, प्रत्येक बच्चे को क्लास में याद कराना हमारी इस क्लास का उद्देश्य है। तो जितने बच्चे भी भाई इस क्लास से जुड़े हुए हैं, सेशन को जबरदस्त तरीके से प्रत्येक बच्चे तक इस सेशन को पहुंचा देंगे। अब देखते हैं कौन कौन लाइव आ चुके हैं। मोना अग्रवाल, साक्षी कुमारी, दीपा यदुवंशी छोरी, सोनी यादव, आप सभी का स्वागत है हमारी इस क्लास में। तो क्लास को शुरू करते हैं, सेशन को भाई जबरदस्त तरीके से प्रत्येक बच्चे तक पहुंचा देंगे। और आप सभी का दिल्ली से करंट अफेयर की दिल वाली क्लास में मैं अमित कुमार दिल की गहराइयों से आप सभी का स्वागत करता हूं। और प्यारे बच्चे, आज हम जो पढ़ेंगे वो 13 अप्रैल 2024 दैनिक समसामयिकी, जो सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत ज्यादा उपयोगी हमारी क्लास होगी, सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए। और आज की क्लास का पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि किस राज्य में पहला ग्लास स्काई वॉक ब्रिज बनाया गया है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। इसका आंसर क्या होगा, आपसे पूछा जा रहा है कि किस राज्य में यह ब्रिज बनाया गया है, तो इसका आंसर होगा भाई उत्तर प्रदेश। कहां पर मैंने आपको बताया उत्तर प्रदेश में प्यारे बच्चे यह ब्रिज बनाया गया। कहां पर? उत्तर प्रदेश में। और उत्तर प्रदेश में जो चित्रकूट पड़ता है बच्चे, मैंने आपको बताया उत्तर प्रदेश में जो चित्रकूट पड़ता है वहां पर यह ब्रिज बनाया गया। कहां पर मैंने आपको बताया जो चित्रकूट प्यारे बच्चे उत्तर प्रदेश में पड़ता है वहां पर यह ब्रिज बनाया गया है। और इस ब्रिज की अगर हम बात करें, यह जो है बच्चे तुलसी, जो तुलसी गंगा प्रताप है, तुलसी गंगा सागर प्रताप है, वहां पर बनाया गया। मैंने आपको बताया जो तुलसी वाटरफॉल है बच्चे, वहां पर जो है ब्रिज बनाया गया है। तुलसी वाटरफॉल मैंने आपको बताया, तुलसी वाटरफॉल पर जो है यह ब्रिज बनाया गया। तुलसी वाटरफॉल पर मैंने आपको बताया यह ब्रिज बनाया गया। बहुत ही शानदार ये क्वेश्चन है बच्चे, एग्जाम में सीधा सीधा बनेगा। उत्तर प्रदेश में जो तुलसी वाटरफॉल है वहां पर जो है यह ब्रिज बनाया गया है उत्तर प्रदेश राज्य में। और इसकी अगर हम बात करें, इसकी बच्चे इसकी लंबाई की अगर हम बात करें, इसकी लंबाई कितनी है? इसकी लंबाई है 25 मीटर इसकी लंबाई है। और इसकी चौड़ाई की अगर हम बात करते हैं, इसकी विड्थ की अगर हम बात करें तो 35 मीटर प्यारे बच्चे इसकी चौड़ाई है। और इसकी लंबाई की अगर हम बात करें, मैंने आपको बताया 25 मीटर लंबा और 35 मीटर चौड़ाई बच्चे ब्रिज है। मैंने आपको बताया 25 मीटर लंबाई है और 35 मीटर इसकी चौड़ाई है। उत्तर प्रदेश में बनाया गया, बहुत ही शानदार। एक बार मैं इसका फोटो आपको दिखा देता हूं बच्चे, इस तरीके से ब्रिज बनाया गया है, देखो आप देख सकते हो इस तरीके से जो है ये ब्रिज बनाया गया है, ठीक है। तुलसी वाटरफॉल पर ये ब्रिज बना है चित्रकूट उत्तर प्रदेश में। अगर हम बात करें उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश के बारे में भाई आपको बहुत सी चीजें पता होनी चाहिए। यूपी की अगर हम बात करें बच्चे, यहां पर लोकसभा सीटें कितनी है? लोकसभा अगर आपसे पूछ ले कितनी है बच्चे, 80 लोकसभा सीटें। और राज्यसभा की अगर हम बात करें कि राज्यसभा की कितनी सीटें, 31 राज्यसभा की सीटें। मैंने आपको बताया लोकसभा की कितनी सीटें हैं बच्चे, 80 हैं, और राज्यसभा की कितनी, 31 सीटें यहां पर स्थित है, ठीक है। और ये धनुष के आकार का है, बिल्कुल सही बता रहे हैं बच्चे। कैसा है, मैंने आपको बताया धनुष आकार का है। कैसा है बच्चे, धनुष के आकार का ये ब्रिज है। धनुष के आकार का मैंने आपको बताया क्या है ब्रिज बच्चे, धनुष के आकार का। इतनी चीजें आपको आसानी से क्लियर हो पाई होंगी। और मैंने आपको बता रखा है यहां पर जो विधानसभा सीटें वो कितनी है, 403 बच्चे यहां पर विधानसभा सीटें। विधानसभा सीटें अगर आपसे पूछ ले बच्चे कि विधानसभा की सीटें कितनी है, यहां पर मैंने आपको बताया 403 विधानसभा की सीटें। और विधान परिषद की अगर हम बात करें बच्चे, विधान परिषद की कितनी है, 100 सीटें यहां पर विधान परिषद की है। तो इतनी बातें आप सभी को पता होनी चाहिए उत्तर प्रदेश के बारे में। भाई उत्तर प्रदेश आपका राज्य है, ठीक है, और आपको इतनी चीजें पता होनी चाहिए। ज्यादातर बच्चे यहां पर उत्तर प्रदेश से जुड़े हुए हैं, ठीक है, बहुत ही शानदार तरीके से। और आप सभी को बताना है कमेंट बॉक्स में कौन कौन बच्चे उत्तर प्रदेश से जुड़े हुए। नेक्स्ट क्वेश्चन, जल जीवन मिशन के तहत हर घर तक जल नल से जल पहुंचाने वाला पहला जिला कौन सा बना है? हर घर तक नल से जल पहुंचाने वाला बच्चे पहला जिला कौन सा बना है, ये आपसे पूछा जा रहा है। बहुत ही शानदार ये क्वेश्चन है, एग्जाम में सीधा सीधा प्रश्न यहां से पूछा जाएगा। इसका आंसर होगा नीलगिरी। मैंने आपको बताया बच्चे इसका आंसर क्या होगा, नीलगिरी। इसका बिल्कुल सही आंसर है, नीलगिरी जिला बना है नीलगिरी। और ये नीलगिरी जिला कहां पर है, तमिलनाडु में है बच्चे। कहां पर मैंने आपको बताया तमिलनाडु में नीलगिरी जिला है। और ये पहला जिला बन गया है भाई, मैंने आपको बताया सभी जिलों में। और 299 जिलों की सूची जारी की गई थी। कितने, 299 जिलों की सूची में बच्चे ये पहले स्थान पर रहा है। 299 जिलों की सूची में नीलगिरी पहले स्थान पर आए। और दूसरे स्थान की अगर हम बात करें बच्चे, ये फर्स्ट रैंक इसकी रही है तमिलनाडु में। और दूसरे स्थान पर महोबा रहा है, जो महोबा उत्तर प्रदेश है बच्चे, वो दूसरे स्थान पर रहा है। कौन, मैंने आपको बताया महोबा उत्तर प्रदेश दूसरे स्थान पर रहा है। महोबा मैंने आपको बताया, महोबा यूपी उत्तर प्रदेश का जो जिला है महोबा, वो दूसरे स्थान पर रहा है। और अगर हम बात करें हर घर नल से जल जीवन मिशन कब स्टार्ट किया गया था बच्चे, अगर आपसे पूछ ले कि जल जीवन मिशन कब शुरू किया गया था, जल जीवन मिशन के बारे में अगर आपसे पूछ ले कि जल जीवन मिशन कब स्टार्ट किया गया था, तो यह 2019 में बच्चे शुरू किया गया। मैंने आपको बताया 2019 में जल जीवन मिशन स्टार्ट किया गया था बच्चे। कहां पर, 2019 में जल जीवन मिशन शुरू किया गया। बहुत ही शानदार क्वेश्चन क्वेश्चन है, एग्जाम में सीधा सीधा बने गए। तो मैंने आपको सभी क्वेश्चन बता दिए, इतनी चीजें आपको आसानी से क्लियर हो पाई होंगी। अब आपको बताना है कमेंट बॉक्स में सभी को आंसर देना है कि प्रत्येक घर तक जल पहुंचाने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना था। राज्य आपको बताना है कि पहला राज्य कौन बना था। जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताओ कि पहला राज्य कौन बना था, ये आप सभी को बताना है, ठीक है। आप देख सकते हो भाई जो जल ही जीवन है, भारत सरकार के द्वारा जो है एक कैंपेन भी चलाया गया, अभियान चलाया गया कि जल जीवन जल ही जीवन है, तो आपको जो है जल को बर्बाद नहीं करना है, ठीक है, जल को आपको बर्बाद नहीं करना है। तो बहुत ही शानदार तरीके से यहां पर बच्चे आंसर दे रहे हैं, बेहतरीन तरीके से गोवा सभी ने बता दिए। जिन बच्चों का गोवा आंसर आया वो बिल्कुल सही आंसर है बच्चे, गोवा इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। मैंने आपको बताया कि प्रत्येक घर तक जल पहुंचाने वाला राज्य भारत का पहला कौन बना है? गोवा राज्य बना है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें, प्रेसिडेंट गोल्ड वॉलेंटियर सर्विस पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है बच्चे, ये आपसे पूछा गया है कि किसे सम्मानित किया गया है। इसका आंसर होगा ऑप्शन बी लोकेश मुनि। मैंने आपको बताया इसका सही आंसर होगा। क्या मैंने आपको बताया बच्चे? लोकेश मुनि इसका बिल्कुल सही आंसर है। लोकेश मुनि कौन है? ये जैन धर्म से संबंधित है बच्चे। किससे संबंधित है? मैंने आपको बताया जैन धर्म से संबंधित है, ठीक है, जैन गुरु है ये बच्चे। मैंने आपको बताया क्या है, जैन गुरु है लोकेश मुनि, जैन गुरु है, इनको यह पुरस्कार दिया गया। और किसके द्वारा बच्चे इनको यह पुरस्कार दिया गया अगर आपसे पूछ ले तो मैंने आपको बताया अमेरिका के द्वारा। किसके द्वारा भाई? अमेरिका के द्वारा इनको यह पुरस्कार दिया गया। किसके द्वारा बच्चे? अमेरिका के द्वारा इनको यह पुरस्कार दिया गया। और इनका नाम क्या है? लोकेश मुनि। लोकेश मुनि को अमेरिका के द्वारा बच्चे यह पुरस्कार दिया गया। इतनी बातें आपको आसानी से क्लियर हो पाई होंगी। और आपको बताना है कि जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर कौन है। जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दो कि जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर आपको बताने हैं। अगर हम बात करें ऑप्शन की, आपको तीन ऑप्शन दिखाई दे रहे होंगे, जैसे क्रिस्टीनो पिस्कोवा की अगर हम बात करें तो ये बच्चे ये मिस वर्ल्ड बनी थी। मैंने आपको बताया क्या बनी थी, मिस वर्ल्ड बच्चे, मिस वर्ल्ड जो प्रतियोगिता है इन्होंने जीती थी क्रिस्टोलिना ने। मैंने आपको बताया जो क्रिस्टीना पिचकोवा है इन्होंने मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता 2024 में जीती थी। इतनी बातें मैंने आपको बताई और इतनी बातें आपको आसानी से क्लियर हो पाई होंगी। और यतिन भास्कर की अगर हम बात करें तो इनको सांसद युवा रत्न पुरस्कार दिया गया है बच्चे, ठीक है, सांसद युवा पुरस्कार इनको दिया गया है, संसद युवा पुरस्कार इनको दिया गया है। मैंने आपको बताया संसद युवा पुरस्कार किसको मिला है प्यारे बच्चे, किसको मिला है? यतिन भास्कर को मिला है, संसद युवा पुरस्कार इनको दिया गया, ठीक है। और सविता कंसवाल की अगर हम बात करें, इनको जो है तेंजिंग नार्गे पुरस्कार दिया गया। कौन सा पुरस्कार मैंने आपको बताया बच्चे? तेंजिंग नार्गे पुरस्कार इनको दिया गया है, तेंजिंग नार्गे पुरस्कार सविता कंसवाल को दिया गया है, तेंजिंग नार्गे पुरस्कार। तो ऑप्शन भी मैंने आपको बता दिए, जो आपके सामने चार ऑप्शन लिखे हुए उनके बारे में मैंने आपको बता दिए। और जिन बच्चों ने अभी तक भी सेशन को शेयर नहीं किया है भाई, प्रत्येक बच्चे तक इस सेशन को पहुंचा देंगे और जबरदस्त तरीके से इस सेशन को शेयर करते चलेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें, इसके बाद लक्षद्वीप में शाखा खोलने वाला पहला निजी बैंक कौन बना है, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो इसका आंसर होगा बच्चे HDFC बैंक। मैंने आपको बताया इसका सही आंसर क्या होगा, HDFC बैंक बच्चे इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। ठीक है, लक्षद्वीप में पहला बैंक बना है जो पहला निजी बैंक है जिसने अपनी शाखा खोल दी है। लक्षद्वीप में बच्चे पहला बैंक ये बना है। अगर हम बात करें एचडीएफसी बैंक की, इसकी स्टैब्लिशमेंट की अगर हम बच्चे बात करें कि इसका स्टैब्लिशमेंट कब हुआ है, इसकी स्थापना की अगर हम बात करें कि इसका इसकी स्थापना कब हुई है, तो इसकी स्थापना की अगर हम बात करें बच्चे उन्नीस सौ चौरानवे में इसकी स्थापना हुई है। कब मैंने आपको बताया उन्नीस सौ चौरानवे में बच्चे इसकी स्थापना हुई है। और इसके हेडक्वार्टर की अगर हम बात करें तो मुंबई में बच्चे इसका हेडक्वार्टर है। कहां पर मैंने आपको बताया मुंबई में इसका मुख्यालय है। किसका मैंने आपको बताया एचडीएफसी बैंक का। और अगर आप आपसे पूछ ले बच्चे केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप के बारे में कि भारत का सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है, आप सभी को कमेंट बॉक्स में बताना है कि भारत का सबसे छोटा यूनियन टेरिटरी आपको बताना है। भारत का सबसे छोटा यूनियन टेरिटरी बता दो, भारत का सबसे छोटा आपको बताना है, भारत का सबसे छोटा यूटी आपको बताना है, बताना है यूनियन टेरिटरी आपको बताना है। तो कौन सा है बच्चे मैंने आपको बताया लक्षद्वीप है। भारत का सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है, लक्षद्वीप है। और जनसंख्या के अनुसार भी, पॉपुलेशन के अनुसार भी सबसे छोटा जो केंद्र शासित प्रदेश है वो कौन सा है बच्चे, जनसंख्या के अनुसार अगर आपसे पूछ ले कि जनसंख्या के अनुसार सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश अगर आपसे पूछ ले जनसंख्या के अनुसार सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश बच्चे कौन सा है, तो ये भी लक्षद्वीप है आपका। कौन सा है, लक्षद्वीप प्यारे बच्चे जनसंख्या के अनुसार सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश है। और एरिया के अनुसार भी सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है बच्चे, लक्षद्वीप है। और सबसे ज्यादा पढ़े लिखे लोग कहां पर पाए जाते हैं, जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दो, सबसे ज्यादा पढ़े लिखे लोग बच्चे किस केंद्र शासित प्रदेश में पाए जाते हैं, आप सभी को कमेंट बॉक्स में बताना है। और अगर आपसे पूछ ले भारत का सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश बच्चे क्षेत्रफल के अनुसार, एरिया के अनुसार सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश अगर आपसे पूछ ले तो कौन सा है बच्चे, मैंने आपको बताया था लद्दाख है। एरिया के अनुसार सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है, लद्दाख है। और जनसंख्या के अनुसार सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है बच्चे, जनसंख्या के अनुसार अगर आपसे पूछ ले जनसंख्या के अनुसार सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है, यूटी कौन सा है, मैंने आपको बताया दिल्ली है। कौन सा है बच्चे, दिल्ली सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश है जनसंख्या के अनुसार। और बच्चे दूसरा मैंने एरिया के अनुसार सबसे बड़ा यूटी बताया कौन सा है, लद्दाख है। और अगर आपसे पूछ ले भारत का सबसे छोटा यूटी किसके अनुसार बच्चे, एरिया के अनुसार कौन सा है, मैंने आपको बताया लक्षद्वीप है। कौन सा बच्चे, लक्षद्वीप है। इतनी चीजें आपको आसानी से क्लियर हो पाई होंगी लक्षद्वीप के बारे में। बहुत ही शानदार तरीके से यहां पर बच्चे बेहतरीन तरीके से आंसर दे रहे हैं। इसी तरीके से पढ़ते रहना, 2024 में भाई हर घर नौकरी होगी rankers gurukul के इस प्लेटफॉर्म से पढ़ के, ठीक है। बहुत ही शानदार तरीके से यहां पर जबरदस्त तरीके से बच्चे आंसर दे रहे हैं, बेहतरीन। और मैं आपको बताता हूं कि आज की क्लास में आपको बहुत कुछ मिलने वाला है, लास्ट तक जुड़े रहना, पूरे वीक का रिवीजन करोगे शानदार तरीके से, जो क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनेंगे वो यहां पर पढ़ाए जाएंगे, पूरे वीक का शानदार तरीके से रिवीजन करेंगे और आपको ये भी पता चल पाएगा कि पूरे वीक में जो आपने पढ़ा है कितना आपने पढ़ा है, कितना नहीं पढ़ा है, वो कितने क्वेश्चन आप सही करते हो, कितने क्वेश्चन आप गलत करते हो। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें बच्चे, आप देख सकते हो एचडीएफसी बैंक का सामने आपकी फोटो है। ठीक है, नेक्स्ट, बालिका सशक्तिकरण मिशन का नया संस्करण किसने लॉन्च किया है? बहुत ही शानदार ये क्वेश्चन है, इसका आंसर आपसे पूछा जा रहा है, तो इसका आंसर होगा एनटीपीसी लिमिटेड। मैंने आपको बताया कौन सा आंसर होगा इसका, ऑप्शन दो एनटीपीसी लिमिटेड बच्चे इसका सही आंसर है। अगर हम बात करें प्यारे बच्चे कि एनटीपीसी लिमिटेड ने क्या स्टार्ट किया है, एनटीपीसी की अगर हम बात करें, थर्मल पावर कॉर्पोरेशन प्यारे बच्चे एक कंपनी है, मैंने आपको बताया इसको महारत्न कंपनी का दर्जा 2010 में दिया गया। ये कैसी कंपनी है भाई, मैंने आपको बताया महारत्न कंपनी है। कैसी कंपनी मैंने आपको बताया, महारत्न कंपनी है बच्चे। कैसी है? महारत्न कंपनी मैंने आपको बताया, महारत्न प्यारे बच्चे महारत्न कंपनी है ये, एनटीपीसी महारत्न कंपनी मैंने आपको बताई है। दूसरा, इसको महारत्न कंपनी का दर्जा कब मिला है बच्चे, अगर आपसे पूछ ले तो 2010 में इसको महारत्न कंपनी का दर्जा दिया गया है। एनटीपीसी को 2010 में महारत्न कंपनी का दर्जा दिया गया है। ठीक है, अगर हम बात करें प्यारे बच्चे, इन्होंने बालिका सशक्तिकरण के लिए कौन सा मिशन स्टार्ट किया गया है, इसकी अगर हम बात करें भारत में जो बच्चियां हैं उनको विकास करने के लिए, जैसे बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान स्टार्ट किया गया था भारत में, उसी के तहत इसको स्टार्ट किया गया कि बच्चों को कैसे बढ़ावा दिया जाए, बालिकाओं को कैसे बढ़ावा दिया जाए, क्योंकि कुछ लोग जो है भ्रूण हत्या करा देते हैं, ठीक है, बालिकाओं की हत्या करा देते हैं, तो और दुनिया में सबसे बड़ा पाप है भाई भ्रूण हत्या। ठीक है, तो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान स्टार्ट किया गया था, वो मैंने आप सभी को बता रखा है कब स्टार्ट किया गया था, और आप सभी को भी बताना है कमेंट बॉक्स में बताओ कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान कब शुरू किया गया था, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान कब शुरू किया गया, आप सभी को बताना है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान कब शुरू किया गया, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान आपको बताना है बच्चे कि कब शुरू किया गया था। जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताओ कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान, ठीक है, बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ अभियान कब शुरू किया गया था, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान आपको बताना है कि कब स्टार्ट किया गया था, बताओ जल्दी से। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान आपको बताना है कि कब शुरू किया गया था, कमेंट बॉक्स में बताते चलेंगे भाई, जल्दी से बताते चलो, ये तो आसान सा क्वेश्चन है और कहां से स्टार्ट किया गया था आप सभी को बताना है। मैं आपसे पूछ रहा हूं कि कब स्टार्ट किया गया था, आप सभी को बताना है भाई। एक बच्चे का भी आंसर सही नहीं आया है, एक बच्चे का आंसर भी सही नहीं है। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का 22 जनवरी दो पंद्रह को बच्चे इसको स्टार्ट किया गया था। कहां से? पानीपत हरियाणा से। कहां से बच्चे मैंने आपको बताया? पानीपत हरियाणा से मैंने आपको बताया। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान 22 जनवरी 2015 को शुरू किया गया था पानीपत हरियाणा से। ये सभी को पता है क्योंकि सबसे कम लिंगानुपात किस राज्य में आपको पता है? हरियाणा में, इसलिए वहीं से स्टार्ट किया गया था। सबसे कम लिंगानुपात अगर आपसे पूछ ले बच्चे कहां पर है, मैंने आपको बताया हरियाणा राज्य में सबसे कम लिंगानुपात। और इसके ब्रांड एम्बेसडर अगर आपसे पूछ ले प्यारे बच्चे, इसके ब्रांड एम्बेसडर कौन है, अगर आपसे पूछ ले इसके ब्रांड एम्बेसडर के बारे में कि इसके ब्रांड एम्बेसडर कौन है, तो मैंने आपको बताया मिर्जापुर की जो पिंकी है बच्चे वो इसकी ब्रांड एम्बेसडर है। पिंकी मैंने आपको बताया बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की ब्रांड एम्बेसडर है। इतनी बातें तो मैंने आपको बहुत अच्छे तरीके से बच्चे बता रखी है, इतनी चीजें तो आपको आसानी से क्लियर होंगी। और सबसे कम लिंगानुपात वाला राज्य कौन सा है बच्चे, मैंने आपको बताया। अगर आपसे पूछ ले सबसे कम लिंगानुपात वाला राज्य कौन सा है, सबसे कम लिंगानुपात वाला राज्य अगर आपसे पूछ ले बच्चे कि सबसे कम लिंगानुपात वाला राज्य कौन सा है, तो मैंने आपको बताया हरियाणा। एच आर बोले तो हरियाणा, ठीक है, सबसे कम लिंगानुपात वाला राज्य है भाई, ये बड़ी दिक्कत की बात है, हरियाणा सबसे कम लिंगानुपात वाला राज्य है। और जहां पर लिंगानुपात कम होगा ना तो वहां पर जो है लड़कियों की संख्या कम होगी और वहां पर लोगों की शादी भी कम होगी। जब लड़की कम होंगी तो शादी भी कम होगी, तो बच्चे बहुत बड़ा प्रभाव देखने को मिलता है, ठीक है। हरियाणा राज्य का सबसे कम लिंगानुपात है, ठीक है। चलो नेक्स्ट, इतनी बातें आपको आसानी से क्लियर हो पाई है। नेक्स्ट, किस देश की सेवा ने माउंटेन क्लीनिंग अभियान 2024 शुरू किया है? बहुत ही शानदार क्वेश्चन है भाई, बहुत ही शानदार, मैंने आपको बताया, बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन है। इसका आंसर क्या होगा? नेपाल प्यारे बच्चे, इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। मैंने आपको बताया इसका आंसर क्या है, नेपाल बच्चे, इसका बिल्कुल सही आंसर है। अब माउंटेन क्लीनिंग अभियान ये क्या है, मैं इसके बारे में आपको बता देता हूं बच्चे। वहां की सेना के द्वारा, आर्मी के द्वारा इसको स्टार्ट किया गया है, ठीक है। तो मैंने आपको बताया कि माउंटेन क्लीनिंग अभियान की अगर हम बात करें बच्चे, जो वहां पर माउंट एवरेस्ट है, आप सभी को बताया माउंट एवरेस्ट कहां पर है, नेपाल में। तो माउंट एवरेस्ट पर जो कचरा है, मतलब वहां पर लोग जाते हैं, जैसे चढ़ाई करते हैं ना, तो साथ में बोतल ले जाते हैं, ठीक है, पानी की बोतल ले जाते हैं, कुछ खाने का सामान ले जाते हैं, तो वहां पर बहुत ज्यादा कचरा हो गया है, उसको साफ करने के लिए वहां की सेना ने माउंटेन क्लीनिंग अभियान स्टार्ट किया है। मैंने आपको बताया नेपाल की सेना के द्वारा बच्चे इसको स्टार्ट किया गया है, ठीक है। नेपाल की अगर हम बात करें, इसकी राजधानी आप सभी को पता है, इसकी कैपिटल बताना जल्दी से कि नेपाल की कैपिटल क्या है, आप सभी को बताना है भाई नेपाल की कैपिटल क्या है, जल्दी से बताओ क्या है। काठमांडू मैंने आपको बताया नेपाल की कैपिटल है। और यहां की करेंसी अगर आपसे पूछ ले प्यारे बच्चे कि यहां की करेंसी क्या है, जल्दी से आप सभी को बताना है, रुपया यहां की करेंसी है। क्या मैंने आपको बताया, रुपया बच्चे यहाँ की करेंसी है नेपाल की। और नेपाल की अगर हम बच्चे बात करें कि नेपाल की अगर हम बात कर लेते हैं, नेपाल की सीमा भारत के कितने राज्यों से लगती है? भारत के बच्चे, भारत के कितने राज्यों से लगती है नेपाल की सीमा? भारत के कितने राज्यों से नेपाल की सीमा लगती है? अगर आपसे पूछ ले तो मैं आपको मैप दिखाऊंगा, पूरा मैप मैं आपको दिखाऊंगा और बताऊंगा भारत के कितने राज्यों से प्यारे बच्चे नेपाल की सीमा लगती है। मैं दिखाता हूं आपको मैप मैप पहले। देखो आप देख सकते हो ये नेपाल देश दिखाई दे रहा है आपको, कौन सा देश है? नेपाल। आप बताना जल्दी से कि कितने राज्य इसके साथ सीमा साझा कर रहे हैं। देखो यहां पर एक तो उत्तराखंड सीमा साझा कर रहा है, एक यूपी साझा कर रहा है, और एक बिहार है, और इधर एक पश्चिम बंगाल है, और इधर सिक्किम है। बच्चे मैं लिख देता हूं कौन कौन से हैं। ये पहला उत्तराखंड, दूसरा कौन सा है? उत्तर प्रदेश है। तो पहला मैंने आपको बताया भाई, पहला है यूके, यूके बोले तो उत्तराखंड, और दूसरा कौन सा मैंने आपको बताया? उत्तर प्रदेश, और तीसरा मैंने आपको बताया था बच्चे कौन सा? बिहार। बिहार राज्य भी बच्चे किससे सीमा साझा करता है? नेपाल से। और चौथा राज्य मैंने आपको बताया था पश्चिम बंगाल, वेस्ट बंगाल मैंने आपको बताया था बच्चे, पश्चिम बंगाल राज्य भी सीमा साझा करता है। और पांचवा राज्य मैंने आपको कौन सा बताया था बच्चे? सिक्किम। ये छोटू सा राज्य दिखाई दे रहा है आपको, ये कौन सा राज्य है भाई? सिक्किम राज्य। ये भी नेपाल के साथ सीमा साझा कर रहा है। कौन सा मैंने आपको बताया बच्चे? सिक्किम राज्य भी नेपाल के साथ सीमा साझा करता है। सिक्किम राज्य भी बच्चे नेपाल के साथ सीमा साझा करता है। अच्छा ये बताओ कि सूर्य किरण सैन्य अभ्यास मिलिट्री एक्सरसाइज आपको बताना है किस किस के बीच होता है। जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता देंगे सभी बच्चे कि सूर्य किरण सैन्य अभ्यास आपको बताना है। सूर्य किरण सैन्य अभ्यास के बारे में बता दो कि सूर्य किरण सैन्य अभ्यास किन दो देशों के बीच आयोजित किया जाता है। सूर्य किरण सैन्य अभ्यास आपको बताना है कि किन दो देशों के बीच बच्चे आयोजित किया जाता है सूर्य किरण सैन्य अभ्यास। जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताएंगे, प्रत्येक बच्चे का आंसर आ जाना चाहिए। और जिन बच्चों ने भाई अभी तक भी क्लास को लाइक नहीं किया है ना भाई, बहुत गलत बात है। 540 बच्चे लाइव देख रहे हैं और लाइक कितने? 210 लाइक है। मतलब आपके होते हुए ऐसा हो सकता है भाई, ठीक है। और मैं आपसे बोलूं और आप क्लास को लाइक ना करो, अभी देखो तुरंत 600 लाइक पहुंचा देंगे, तुरंत सभी बच्चे लाइक करेंगे सबसे पहले क्लास को, ठीक है। किस किस के बीच होता है बच्चे सूर्य किरण? मैंने आपको बताया भारत और नेपाल के बीच, इंडिया एंड नेपाल के बीच मैंने आपको बताया भारत और नेपाल के बीच प्यारे बच्चे यह सैन्य अभ्यास होता है। क्लास को लाइक करते चलेंगे भाई, जितने बच्चे भी देख रहे हैं ना क्लास को फटाफट लाइक करते चलेंगे मेरे प्यारे बच्चों, जल्दी से क्लास को लाइक करते चलेंगे भाई। मजा नहीं आ रहा बिना लाइक जब कम रहते हैं ना भाई दिल खुश नहीं होता है, और आप मेरा दिल उदास नहीं देख सकते हो क्योंकि आप सब जो है बहुत प्यारे बच्चे हो। जल्दी से लाइक कर देंगे फटाफट। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बच्चे बात करें, आप देख सकते हो इस तरीके से जो वहां पर माउंट एवरेस्ट पर कचरा है इसको साफ करने के लिए स्टार्ट किया गया है। और आप सभी को पता है माउंट एवरेस्ट कहां पर है बच्चे? नेपाल में। माउंट एवरेस्ट के बारे में तो आप सभी को पता है भाई, माउंट एवरेस्ट बच्चे कहां पर है? नेपाल में है। और नेपाल में इसको माउंट एवरेस्ट को क्या बोलते हैं? सागर माथा बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चे नेपाल में इसको? सागर माथा मैंने आपको बताया नेपाल में माउंट एवरेस्ट को सागर माथा बोला जाता है। क्या बोला जाता है बच्चे? सागर माथा बोला जाता है। ठीक है, इतनी बातें क्लियर है, आसानी से इतनी चीजें क्लियर हो पाई होंगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, नौसेना प्रमुख हरि कुमार ने ऑन द स्पॉट यूनिट प्रशस्ति पत्र से किसे सम्मानित किया गया है? तो आईएनएस शारदा को। मैंने आपको बताया बच्चे किसको सम्मानित किया है इन्होंने, आईएनएस शारदा को बच्चे सम्मानित किया है। आईएनएस शारदा को प्यारे बच्चे सम्मानित किया है किसने? नौसेना ने, नेवी प्रमुख ने, नेवी चीफ जो है भारत के, उन्होंने उन्होंने इसको सम्मानित किया है। इसका कारण क्या है मैं आपको बता देता हूं। अभी आपने सुना होगा ईरान और पाकिस्तान के, ईरान और पाकिस्तान के उन्नीस उन्नीस व्यक्तियों को मैंने आपको बताया, ईरान और प्यारे बच्चे किस देश के, पाकिस्तान के 19 व्यक्तियों को बचाया गया था। ईरान और पाकिस्तान के 19 लोगों को बचाया गया था, जिसमें तो जिसमें 11 ईरान के थे बच्चे और 8 कहां के थे, अपने छोटू देश के थे, पाकिस्तान के थे भाई। ठीक है, मैंने आपको बताया 8 कहां के थे बच्चे, पाकिस्तान के थे। इन इन मैंने आपको बताया व्यक्तियों को प्यारे बच्चे जो एक तरह से जो समुद्री, पूर्वी समुद्री तट है वहां पर जो है इनको पूरा एक तरह से घेर रखा था। किसने? सोमालिया वाले जो सोमालिया के जो मछुआरे थे उन्होंने घेर रखा था इनको। और इनको किसने बचाया था बच्चे? भारत के सैनिकों ने, भारत की नेवी ने इनको बचाया था। ठीक है, भारत की नेवी ने मैंने आपको बताया इनको बचाया था। और ये टोटल इक्कीस व्यक्ति, उन्नीस व्यक्ति थे, जिसमें ग्यारह ईरान के थे, आठ पाकिस्तान के थे। तो ये आईएनएस शारदा की मदद से बचाए गए थे। वहां पर आईएनएस शारदा पहुंचा और इन, इनको जो है मछुआरों से छुड़वाया था, वरना इनको जान से मार देते मछुआरे भाई, लुटेरे जो समुद्री लुटेरे होते हैं ना, वो इनको मार देते। ठीक है, इतनी बातें मैंने आपको बताया। अच्छा, एक जहाज का नाम बताना है, वो कौन सा जहाज था ये आपको बताना है। जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दो वो कौन सा जहाज था जो उन्होंने जो है गिरफ्त कर रखा था वहां पर, वो कौन सा जहाज था उसका नाम आप सभी को बताना है, क्योंकि मैंने क्लास में आपको पढ़ाया था। जल्दी से बताओ कौन सा जहाज था वो, याद है आपको? जल्दी से बताओ भाई। नल्ला पाकिस्तान बता रहे हैं, अच्छा नल्ला भाई नल्ला ही है ये वास्तव में। ठीक है, जल्दी से बता दो कि इतनी चीजें क्लियर हो पाई है। वो जहाज का नाम आप सभी को बताना है कि उस जहाज का नाम क्या था, जल्दी से बताओ। ठीक है, अगर हम बच्चे नेवी की बात करें, मैं आपको नेवी के बारे में बता देता हूं। नेवी की अगर हम बात करें कि नेवी डे कब मनाया जाता है, नेवी डे की अगर हम बच्चे बात करें तो ये चार दिसंबर को मनाया जाता है। कब मैंने आपको बताया चार दिसंबर को प्यारे बच्चे नेवी डे मनाया जाता है। बिल्कुल शानदार तरीके से बच्चे बता रहे हैं, बेहतरीन तरीके से। चलो अच्छा, आर्मी डे अगर आपसे पूछ ले, आर्मी डे तो आप सभी को पता होगा। आर्मी डे कब मनाया जाता है बच्चे? ये पंद्रह जनवरी को मनाया जाता है आर्मी डे। और अगर आपसे पूछ ले बच्चे एयरफोर्स डे कब मनाया जाता है, अगर आपसे पूछ ले एयरफोर्स डे के बारे में कि एयरफोर्स डे कब मनाया जाता है, तो मैंने आपको बताया आठ अक्टूबर को बच्चे एयरफोर्स डे मनाया जाता है। बहुत ही शानदार तरीके से यहां पर बच्चे आंसर दे रहे हैं, बेहतरीन तरीके से आंसर आ रहे हैं भाई, इतिहास रचेंगे दो हज़ार चौबीस में। चलो बहुत ही शानदार तरीके से आंसर दे रहे हैं। ठीक है, चलो बेहतरीन तरीके से आंसर है सभी के। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपको मैं बता देता हूं, ठीक है। आप देख सकते हो आईएनएस शारदा को सम्मानित किया गया है भाई, बहुत बड़ी बात है। मतलब भारत की जो सेना है ना, इसका दिल बहुत बड़ा है। भारतीय सेना जो है, भारत के जो सैनिक है, बहुत बड़ा दिल है, मतलब हमेशा दूसरों की मदद के लिए आगे खड़े होते हैं हम सब। और बहुत अच्छी बात है कि हमने जो है किसी दूसरे देश की मदद की। अब नेक्स्ट, एडीबी के अनुसार भारत की 2024-25 में जीडीपी वृद्धि दर कितनी रहेगी, यह आपसे पूछा रहा है कि जीडीपी वृद्धि दर का अनुमान लगाया गया है तो 7% रहने वाली है एशियाई डेवलपमेंट बैंक के अनुसार। मैंने आपको बताया एशियाई डेवलपमेंट बैंक एडीबी, एशियाई डेवलपमेंट बैंक, एशियाई विकास बैंक इसको हिंदी में बोलेंगे, इंग्लिश में एशियाई डेवलपमेंट बैंक बोलेंगे। इसकी स्थापना की अगर हम बात करें प्यारे बच्चे, इसके स्टैब्लिशमेंट के बारे में अगर आपसे पूछ ले कि इसका स्टैब्लिशमेंट कब हुआ है, इसकी स्थापना अगर आपसे पूछ ले तो मैंने आपको बताया 1966 में प्यारे बच्चे, 1966 में इसकी स्थापना हुई है। और इसका हेडक्वार्टर अगर आपसे पूछ ले कहां पर है, मैंने आपको बताया मनीला फिलीपींस में इसका हेडक्वार्टर है। कहां पर है बच्चे? मनीला फिलीपींस में मैंने आपको बताया इसका हेडक्वार्टर है मनीला फिलीपींस में एडीबी का। एशियाई विकास बैंक का हेडक्वार्टर कहां पर है? मनीला फिलीपींस में। और इसने भारत की जीडीपी, जीडीपी ग्रोथ रेट बताई है कि 7% 2024-25 में रहेगी। और इसने 2025-26 का भी अनुमान लगा दिया है बच्चे, 2025-26 का भी अनुमान इसके द्वारा लगा दिया गया है। मैंने आपको बताया 2025 एंड 2026 का अनुमान भी इसके द्वारा लगा दिया गया है कि इसमें वृद्धि जो होगी वो 7.2% की वृद्धि होगी, ठीक है। और जीडीपी आप सभी को पता होगा, जीडीपी बराबर क्या होता है? प्राइस गुणा क्वांटिटी, ठीक है। अगर किसी देश की जीडीपी हमें निकालनी हो बच्चे, जीडीपी अगर हमें निकालनी हो तो आप सभी को पता होगा जीडीपी बराबर क्या होता है? प्राइस गुणा क्वांटिटी। अगर पी गुणा क्यू कर देते हैं तो उस देश की जीडीपी निकल के आ जाती है, प्राइस गुणा क्वांटिटी। ये सभी को पता होगा कि जीडीपी बराबर प्राइस गुणा क्वांटिटी होता है। और बाकी सभी चीजें जैसे किसी देश की राष्ट्रीय आय कैसे निकालते हैं, ठीक है, वो सभी आप सभी को पता होगा, ठीक है। इतनी चीजें मैंने आपको बता दी हैं और इतनी चीजें आपको आसानी से क्लियर हो पाई होंगी। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें, गणगौर महोत्सव 2024 कहां मनाया गया? बेहतरीन क्वेश्चन है भाई, शानदार, लाजवाब, जबरदस्त क्वेश्चन है। मुझे ऐसा लग रहा है कि एग्जाम में पता नहीं क्यों पूछा जाएगा ये। इसका आंसर क्या होगा बच्चे? राजस्थान इसका बिल्कुल सही आंसर है। मैंने आपको बताया बच्चे राजस्थान इसका सही आंसर होगा। क्या होगा बच्चे? राजस्थान प्यारे बच्चे इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। राजस्थान में यह मनाया गया है और वैसे दो राज्यों में मनाया जाता है, राजस्थान और मध्य प्रदेश। दूसरा राज्य भी मैं आपको बता देता हूं, एमपी में भी ये बच्चे मनाया जाता है गणगौर उत्सव। और ये बच्चे भगवान शिव और पार्वती का उत्सव है। मैंने आपको बताया भगवान शिव और माता पार्वती का ये उत्सव है बच्चे, भगवान शिव और पार्वती का प्यारे बच्चे यह उत्सव है। और इसमें महिलाएं जो हैं बच्चे, जो वुमेन हैं, वो एक दिन का फास्ट रखती है, एक दिन का बच्चे व्रत रखती हैं। इस उत्सव के दौरान एक दिन का व्रत जो है रखा जाता है। भगवान शिव और माता पार्वती का ये उत्सव है और एक दिन का व्रत इसमें रखा जाता है गणगौर त्योहार में। और ये राजस्थान और मध्य प्रदेश दोनों राज्यों में मनाया जाता है। ऑप्शन यहां पर क्या है, राजस्थान है, इसलिए मैंने राजस्थान आपको बता दिया है, ठीक है। अच्छा, मैंने आपको अभी एक उत्सव और बताया था, कल की क्लास में ही बताया था शायद, वो आपको बताना है कि गुड़ी पड़वा उत्सव कहां मनाया जाता है। गुड़ी पड़वा के बारे में आपको बताना है कि गुड़ी पड़वा कहां पर मनाया जाता है। जल्दी से बताओ भाई, गुड़ी पड़वा के बारे में बता दो कि गुड़ी पड़वा उत्सव कहां पर मनाया जाता है। जल्दी से आपको बताना है गुड़ी पड़वा फेस्टिवल के बारे में कि गुड़ी पड़वा फेस्टिवल कहां पर मनाया गया, बताओ बताओ जल्दी से इसका आंसर क्या होगा। गुड़ी पड़वा के बारे में आपको बताना है। बहुत ही शानदार ये क्वेश्चन है, आप सभी को बताना है इसका आंसर क्या होगा। जल्दी से बताते चलो कि इसका आंसर क्या होगा। गुड़ी पड़वा उत्सव के बारे में मैंने आपको बताया था और जिन बच्चों ने अभी तक भी इस क्लास को लाइक नहीं किया है भाई, क्लास को लाइक करते चलेंगे जल्दी से। बताओ इसका आंसर क्या होगा। गुड़ी पड़वा अगर आपसे पूछ ले तो महाराष्ट्र में बच्चे, कहां पर मैंने आपको बताया भाई, महाराष्ट्र में यह उत्सव मनाया गया। कहां पर बच्चे, महाराष्ट्र में प्यारे बच्चे यह उत्सव मनाया गया। दूसरा अगर आपसे पूछ ले, अगर आपसे पूछ ले कि राजस्थान के मुख्यमंत्री कौन है, अच्छा ये बताओ पिंक सिटी किसे कहते हैं। पहले तो ये मुझे ये बता दो कि पिंक सिटी किसे कहा जाता है। आप सभी को बताना है कि पिंक सिटी किसे बोला जाता है। कमेंट बॉक्स में बताते चलेंगे सभी बच्चे कि पिंक सिटी किसे कहते हैं। आप सभी को बताना है कि पिंक सिटी किसे कहा जाता है। सर पीडीएफ कहां मिलेगा? पीडीएफ आपको rankers Gurukul official Telegram channel पर मिलेगा। मैंने आपको बता दिया है पीडीएफ कहां पर, rankers Gurukul official Telegram channel पर। पिंक सिटी किसे बोलते हैं बच्चे? जयपुर को बोला जाता है। किसे मैंने आपको बताया, जयपुर को पिंक सिटी बोला जाता है। और ये कहां पर है? राजस्थान में बच्चे। अच्छा ये बताना हवा महल कहां पर है? ये तो आप सभी को पता होगा। हवा महल बता दो कहां पर स्थित है। घूमने गए हो हवा महल? बताओ भाई हवा महल कहां पर स्थित है। आप सभी को कमेंट बॉक्स में बताना है कि हवा महल बच्चे कहां पर स्थित है। जल्दी से बताते चले जाओ हवा महल कहां पर है। ये तो बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। और यहां के मुख्यमंत्री अभी बनाए गए वो तो आप सभी को पता होगा। यहां के मुख्यमंत्री कौन बने हैं बच्चे? भजन लाल शर्मा। ये सभी को पता है मुख्यमंत्री कौन बने यहाँ के, भजन लाल शर्मा। बीजेपी से हैं। मुख्यमंत्री कौन बने? भजन लाल शर्मा। तो कहां पर बच्चे हवा महल? जयपुर में। बहुत ही शानदार तरीके से बच्चे आंसर दे रहे हैं, जयपुर में प्यारे बच्चे हवा महल है। और जो बच्चे हरि जो बच्चे राजस्थान से इस क्लास को देख रहे हैं ना, एक बार कमेंट बॉक्स में बता देंगे कि सर हम राजस्थान से इस क्लास को देख रहे हैं। जो आपकी दिल वाली क्लास है ना ये, हम राजस्थान से लाइव है सर, राजस्थान से लाइव है। एक बार कमेंट बॉक्स में बता दो भाई, ठीक है। आप देख सकते हो गणगौर उत्सव जो है भगवान शिव और माता पार्वती का बच्चे उत्सव है और राजस्थान और मध्य प्रदेश में धूमधाम के साथ यह उत्सव मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, क्यूएस के अनुसार जारी वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2024।
में भारत के कुल कितने विश्वविद्यालय हैं? भारत के कुल बच्चे कितने विश्वविद्यालय इसमें आपसे पूछा गया तो 69 विश्वविद्यालय, मैंने आपको बताया बच्चे 69 विश्वविद्यालय हैं। और ये टोटल कितने विश्वविद्यालयों की रैंकिंग जारी की गई? पंद्रह यूनिवर्सिटी की रैंकिंग बच्चे जारी की गई है। मैंने आपको बताया टोटल इसमें यूनिवर्सिटी कितनी थी? टोटल की अगर हम बात करें प्यारे बच्चे, इसमें यूनिवर्सिटी की संख्या टोटल कितनी थी प्यारे बच्चे? मैंने आपको बताया पंद्रह थी। टोटल अगर आपसे पूछ ले कितनी, मैंने आपको बताया यूनिवर्सिटी थी पंद्रह उसमें से कितनी इंडिया की है बच्चे? इंडिया की मैंने आपको बता दिया है, इंडिया की 69 है। इंडिया की भाई कितनी है? 69 यूनिवर्सिटी है इंडिया की। और सबसे टॉप स्थान पर, मतलब इंडिया की जो पहले स्थान पर रही है वो जेएनयू रही है, Jawaharlal Nehru university, JNU Jawaharlal Nehru university. प्यारे बच्चे मैंने आपको बताया जेएनयू भारत की ओर से टॉप किया है। ये वर्ल्ड में 20 स्थान पर आई है बच्चे, पूरी दुनिया में मैंने आपको बताया वर्ल्ड में इसकी जो रैंक है बच्चे, वर्ल्ड में अगर रैंक आपसे पूछ ले कि वर्ल्ड में रैंक क्या है इसकी 20 है वर्ल्ड में रैंक जेएनयू की, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी। मैंने आपको बताया क्या नाम है इसका, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी। प्यारे बच्चे जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी मैंने आपको बताया ये पूरी दुनिया में प्यारे बच्चे, पूरी दुनिया में मैंने आपको बता दिया, पूरी दुनिया में बीसवें स्थान पर रही है। वैसे टोटल भारत की कितनी है? भारत की 69 है, उसमें से जेएनयू बीसवें स्थान पर रही है भाई। ठीक है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सीधा सीधा एग्जाम में बनेगा बच्चे, सीधा सीधा एग्जाम में बनेगा ये क्वेश्चन। ठीक है, इसका आंसर मैंने आपको बता दिया, 20 स्थान पर प्यारे बच्चे कौन रही है? जेएनयू रही है। इतनी बातें आपको आसानी से क्लियर हो पाई होंगी जितनी मैंने आपको बताई। एक बार कमेंट बॉक्स में बताते चलेंगे क्या इतनी चीजें क्लियर हो पाई है। और एक लंदन की यूनिवर्सिटी है प्यारे बच्चे, वो पहले स्थान पर रही है, उसका नाम है, मैंने आपको बताया लंदन की यूनिवर्सिटी है प्यारे बच्चे जो पहले स्थान पर रही है, लंदन की यूनिवर्सिटी, एक लंदन की यूनिवर्सिटी है जो पहले स्थान पर रही है, उसका नाम है सुसेक्स यूनिवर्सिटी, उसका नाम है यूनिवर्सिटी ऑफ सुसेक्स। प्यारे बच्चे मैंने आपको बताया कौन सी है, यूनिवर्सिटी ऑफ सुसेक्स यूनिवर्सिटी है जो पहले स्थान पर रही है, यूनिवर्सिटी ऑफ सुसेक्स उसका नाम है, और ये पहले स्थान पर ये लंदन की यूनिवर्सिटी है, ये फर्स्ट रैंक आई है पूरी दुनिया में। ठीक है, उसके बाद ऑक्सफोर्ड है, दूसरे स्थान पर कौन सी है बच्चे? पहले स्थान पर सुसेक्स यूनिवर्सिटी है और दूसरे स्थान पर प्यारे बच्चे कौन सी है? ऑक्सफोर्ड, मैंने आपको बता दिया है, दूसरे स्थान पर इसमें ऑक्सफोर्ड रही है। ठीक है, इतनी चीजें आपको आसानी से क्लियर हो पाई होंगी। यहां आकर आज का करंट अफेयर प्यारे बच्चे समाप्त हो जाता है। आज का करंट अफेयर यहां आकर मैंने आपको बताया, यहां आकर आज का करंट अफेयर। अब हम शानदार तरीके से हमने जो पांच दिनों में पढ़ा है, पचास क्वेश्चन हम पढ़ेंगे बेहतरीन तरीके से, जो सीधे सीधे आपके एग्जाम में बनेंगे वो क्वेश्चन हम रिवीजन के तौर पर करेंगे। और आप सभी को जरूर आंसर देना है कि आपके पचास में से प्यारे बच्चे कितने नंबर बनेंगे। ठीक है, जैसे पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने है, इसका आंसर आपको बताना है कि विश्व स्वास्थ्य दिवस 2024 की थीम क्या है। जल्दी से आंसर बताते चलेंगे, अब शानदार तरीके से रिवीजन होगा हमारा यहां पर, बेहतरीन तरीके से हमारा यहां पर रिवीजन होने वाला है। पहला क्वेश्चन आपके सामने, जल्दी से बताओ, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी कहां है सर जी? लंदन में है भाई, ठीक है। चलो इसका आंसर बताएंगे, इसका सही आंसर क्या होगा। पहला क्वेश्चन आपके सामने शानदार तरीके से रिवीजन करेंगे और आपको जरूर बताना है कि 50 में से आपके कितने नंबर आए हैं, किसमें है कितना दम, अब पता चलेगा भाई किसमें है कितना दम। बताते चले जाओ, आंसर मैं बताता चला जाऊंगा। इसका आंसर क्या होगा प्यारे बच्चे, जिसका ऑप्शन ए आ रहा है बिल्कुल सही आंसर है। हेल्थ इसका आंसर होगा नहीं, मेरा स्वास्थ्य मेरा अधिकार। ऑप्शन सी जिन बच्चों का आ रहा है बच्चे वो बिल्कुल सही आंसर बता रहे हैं, ऑप्शन सी जिन बच्चों का है। और सभी को बताया स्वास्थ्य दिवस कब मनाया गया, 7 अप्रैल को मनाया गया। ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। परिवर्तन चिंतन त्रिसेवा सम्मेलन कहां आयोजित किया जाएगा? यह आपसे पूछा गया है कि परिवर्तन चिंतन त्रिसेवा सम्मेलन कहां आयोजित किया जाएगा, मुंबई, लखनऊ, दिल्ली या पुणे? बताओ इसका आंसर क्या होगा। बेहतरीन तरीके से बच्चे जबरदस्त तरीके से आंसर बताते चलेंगे। पूरे वीक में जो आपने पढ़ा है उसका रिवीजन यहां पर चल रहा है rankers gurukul प्लेटफॉर्म पर, ठीक है। और जिन बच्चों ने अभी तक भी हमारा चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लेंगे, क्योंकि यहां पर बहुत ही शानदार क्लासेस चलती है भाई। बताओ इसका आंसर क्या होगा। इसका आंसर होगा बच्चे दिल्ली, जिन बच्चों का आ रहा है बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2024 की 75 दिनों की उल्टी गिनती के उपलक्ष्य में योग महोत्सव कहां आयोजित किया गया? पुणे, लखनऊ, चंडीगढ़ या देहरादून? बताओ इसका आंसर क्या होगा। जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताते चलेंगे, सेशन को शेयर करते चलेंगे, क्लास को लाइक करते चलना है आपको और इसका आंसर बताते चलना है, इसका सही आंसर क्या होगा, ठीक है। बताओ भाई जल्दी से बताओ इसका आंसर क्या होगा, ठीक है। बेहतरीन तरीके से यहां पर रीचा ने बता दिया, सोनल कुमार ने बता दिया, अजीत ने बता दिया, सुखदेव ने बता दिया, ठीक है। बेहतरीन तरीके से आंसर बता रहे हैं बच्चे, ठीक है। बताओ इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर बताना है आपको, इसका सही आंसर क्या होगा। चलो इसका आंसर जिन बच्चों का ऑप्शन ए आ रहा है पुणे, वो बिल्कुल सही आंसर बता रहे हैं। Next question, business environment ranking 2024 में भारत की रैंक क्या रही है, यह आपसे पूछा गया। 50, इक्यावन, बावन या तिरपन, क्या रैंक रही है बच्चे भारत की, आपको बताना है। तो जिन बच्चों का 51 आ रहा है बिल्कुल सही है, इक्यावनवें स्थान पर बच्चे इसमें भारत रहा है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें बच्चे, FIDE रैंकिंग के अनुसार भारत के नंबर 1 शतरंज खिलाड़ी कौन बने? अर्जुन एरिगेसी, मैग्नस कार्लसन, विश्वनाथ आनंद, इनमें से कोई नहीं। तो जिन बच्चों का ऑप्शन ए है बच्चे बिल्कुल सही आंसर होगा, जिन बच्चों का ऑप्शन ए आ रहा है। Next question, world anti doping agency के अनुसार 2022 में सबसे अधिक डोपिंग मामले किस देश में पाए गए हैं? पाकिस्तान, भारत, ऑस्ट्रेलिया या कनाडा? किस देश में सबसे अधिक डोपिंग के मामले पाए गए हैं, ये आपसे पूछा जा रहा है। बहुत ही शानदार और जबरदस्त क्वेश्चन है, आप सभी को इसका आंसर बताना है। सबसे अधिक डोपिंग के मामले किस देश में पाए गए हैं? तो बच्चे भारत इसमें पहले स्थान पर रहा है, मतलब खराब चीजों में हमेशा भारत पहले स्थान पर रहता है और अच्छी चीजों में हमेशा नीचे स्थान पर रहता है। 19वीं एससीओ सुरक्षा परिषद की बैठक किसकी अध्यक्षता में हुई?
अमेरिका, कजाकिस्तान, इंडिया या जापान? बताओ इसका सही आंसर क्या होगा। बेहतरीन क्वेश्चन है, आप सभी को इसका आंसर बताना है। शानदार लाजवाब भाई क्वेश्चन आपके सामने है और जल्दी से इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताते चलेंगे। और जिन बच्चों ने अभी तक भी इस क्लास को लाइक नहीं किया है भाई लाइक करते चलेंगे, सेशन को शेयर करते चलेंगे। इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी बच्चे कजाकिस्तान इसका बिल्कुल सही आंसर है। कजाकिस्तान ऑप्शन बी जिन बच्चों का आ रहा है। भारतीय सेना में किस एयर डिफेंस सुरक्षा प्रणाली को शामिल किया गया? गगन सागर, आकाश तीर, त्रिशूल, इनमें से कोई नहीं। किस डिफेंस प्रणाली को भारतीय सेना में शामिल किया गया यह आपसे पूछा जा रहा है। जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दो इसका सही आंसर क्या होगा। प्यारे बच्चों जल्दी से बताना है सभी को इसका सही आंसर क्या होगा। बहुत ही शानदार, बेहतरीन, लाजवाब, जबरदस्त क्वेश्चन है, आप सभी को बताना है इसका आंसर आकाश तीर जिन बच्चों का आ रहा है वो भाई शानदार है क्वेश्चन, शानदार तरीके से बता रहे हैं। सीआईडीसी विश्वकर्मा पुरस्कार 2024 किसे दिया गया? SJVN limited, Bharat heavy electric limited, Bharat petroleum corporation limited, इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर क्या होगा आपसे पूछा जा रहा है बच्चे, इसका सही आंसर क्या होगा जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताते चलेंगे इसका सही आंसर क्या होगा। तो मैंने आपको बताया एसजेबीएन लिमिटेड प्यारे बच्चे इसका सही आंसर होगा। और नेक्स्ट, पेरिस ओलंपिक में जूरी के रूप में नियुक्त होने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? बताओ जल्दी से। मीराबाई चानू, विंदिया रानी या विलिक्स मीर, इनमें से कोई नहीं। बताओ फटाफट इसका आंसर क्या होगा, जल्दी से बताते चलेंगे भाई। और कमेंट बॉक्स में यह भी लिखते चलेंगे, लास्ट में बताना है वो तो कि आपके 50 में से कितने क्वेश्चन सही हुए हैं, ये आपको जो है अच्छे तरीके से समझना है, क्योंकि भाई मैंने आपको बताया पूरे वीक मैंने आपके ऊपर मेहनत करी है और आज अगर रिजल्ट आएगा तो भाई रिजल्ट टॉप ही आना चाहिए सभी बच्चों का। तो इसका आंसर प्यारे बच्चे क्या होगा? Option C is the right answer. Option C प्यारे बच्चे इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। तो ये 10 क्वेश्चन थे, अब अगले 10 क्वेश्चन में आपको बताता हूं। टर्निंग 18 अभियान किसने शुरू किया है? 10 क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं, अभी 11वां क्वेश्चन मान लो आप, क्योंकि यहां पर नंबरिंग थोड़ी मिस्टेक हो गई है टाइपिस्ट से, ठीक है, उन्होंने थोड़ा जो है आगे पीछे नंबरिंग कर दी है यहां पर। टर्निंग 18 अभियान 11वां नंबर है, ये समझो। निर्वाचन आयोग, गृह मंत्रालय, रक्षा मंत्रालय, इनमें से कोई नहीं। किसके द्वारा बच्चे इसको स्टार्ट किया गया ये आप सभी को बताना है, ठीक है। मेरे पूरे करेक्ट जा रहे हैं, मनीष कुमार बता रहे हैं भाई, बहुत ही शानदार तरीके से जो है मनीष कुमार आंसर दे रहे हैं, मतलब इनके सभी क्वेश्चन अभी तक सही गए हैं और मुझे उम्मीद है मनीष के नहीं बाकी सभी बच्चों के सभी सही आंसर जाएंगे। इसका आंसर क्या होगा बच्चे? निर्वाचन आयोग, इलेक्शन कमीशन इसका सही आंसर है। किस राज्य के तानपुरा सितार को जीआई टैग दिया गया? मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटक या उड़ीसा? किस राज्य का है बच्चे ये तानपुरा जिसको जीआई टैग मिला है, ये आपसे पूछा जा रहा है। इसका आंसर आपको बताना है। सेशन को लाइक करते चलेंगे भाई, जब लाइक नहीं करते हैं ना बच्चे तो दिल दुखता है भाई, दिल दुखता है बहुत ज्यादा। चलो इसका आंसर बताएंगे, इसका आंसर क्या होगा? महाराष्ट्र प्यारे बच्चे इसका बिल्कुल सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 2 का ऑप्शन बी महाराष्ट्र इसका सही आंसर होगा, ठीक है। चलो इतनी चीजें क्लियर है।
एक बच्चा बोला है सर मेरे तो सभी गलत जा रहे हैं भाई। उदय प्रताप सिंह चौहान आपने क्लास नहीं ली है, इस वजह से आपके क्वेश्चन गलत जा रहे हैं। जो बच्चे डेली पढ़े हैं वो बहुत ही शानदार तरीके से यहां पर आंसर दे रहे हैं, बेहतरीन तरीके से। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व बैंक के आर्थिक सलाहकार पैनल में किसे नियुक्त किया गया? सैफाली शरण, नवनीत सहगल, राहुल सिंह या राकेश मोहन? बताओ भाई इसका आंसर क्या होगा? राकेश मोहन प्यारे बच्चे, इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट, भारतीय तटरक्षक बल का जलीय केंद्र कहां स्थापित किया गया? गुजरात, महाराष्ट्र, तमिलनाडु या आंध्र प्रदेश? तो मैंने आपको क्या बताया था बच्चे? मैंने आपको बताया था तमिलनाडु में रामेश्वरम में स्थापित किया गया था। ठीक है, चलो सर लास्ट क्वेश्चन ने भी बढ़िया है, क्या बता रहे हैं भाई? चलो इतनी चीजें क्लियर है, आसानी से इतनी चीजें। तमिलनाडु बच्चे इसका सही आंसर होगा, option C is the right answer. Khubani Khilna महोत्सव 2024 कहां आयोजित किया गया? दिल्ली, जम्मू कश्मीर, लद्दाख या पुदुचेरी? कहां पर बच्चे ये आयोजित किया गया ये आपसे पूछा जा रहा है और आप सभी को कमेंट बॉक्स में बताना है इसका सही आंसर क्या होगा। बेहतरीन, लाजवाब, शानदार बच्चे ये क्वेश्चन है, आप सभी को बताना है इसका आंसर क्या होगा। लद्दाख इसका बिल्कुल सही आंसर है, option C is the right answer, Ladakh. Next question आपके सामने है, भारत ने किस वर्ष तक यूरिया आयात को समाप्त करने की योजना बनाई है? 22, 24, 25 या 30? कब तक यूरिया आयात को समाप्त कर दिया जाएगा? भारत सरकार के द्वारा जो योजना बनाई गई है वो कब तक बनाई गई है यह आपसे पूछा गया है। तो बच्चे इसका आंसर होगा 2025, मैंने आपको बताया, इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, बूथ रावता वेबसाइट कहां शुरू की गई है? हरियाणा, पंजाब, गुजरात या हिमाचल प्रदेश? कहां पर इसको स्टार्ट किया गया यह आपसे पूछा जा रहा है। बहुत ही शानदार, जबरदस्त, बेहतरीन, लाजवाब क्वेश्चन आपके सामने। सेशन को शेयर करते चलेंगे भाई, सभी बच्चे सेशन को फटाफट शेयर करते चलेंगे, क्लास को लाइक करते चलेंगे, क्योंकि यहां पर आपका बहुत ही शानदार टेस्ट चल रहा है करंट अफेयर का। तो बच्चे इसका आंसर क्या होगा? पंजाब इसका बिल्कुल सही आंसर है, option B is the right answer, Punjab. Next question, Slovakia के राष्ट्रपति कौन बने? बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई, ये क्वेश्चन मुझे क्यों लग रहा है कि एग्जाम में पूछा जाएगा, ठीक है पूछा जाएगा। Peter Pellegrini, Simon Harris, Luis Montenegro या मोहम्मद मुस्तफा? बताओ इसका आंसर क्या होगा, जल्दी से बताएंगे सभी बच्चे। क्वेश्चन नंबर 8 का सही आंसर क्या होगा बताते चलो आप, जल्दी से बताओ फटाफट इसका आंसर क्या होगा, बताओ भाई इसका आंसर बताने सभी को इसका सही आंसर क्या होगा। चार ऑप्शन आपके सामने और आप सभी को इसका बिल्कुल सही आंसर बताना है, इसका आंसर क्या होगा। बताते चलो बच्चे इसका आंसर क्या होगा, बताओ भाई, बताओ फटाफट।
चलो जल्दी से बताएंगे, देखते हैं कौन कौन बच्चा इसका आंसर सही दे पाता है। अजय कुमार ने दिया है, पल्लवी ने दे दिया है, फिर दिया है आपका आदित्य पाल ने दिया है, निशु यादव। इस क्वेश्चन का आंसर भाई बच्चे बहुत गलत आंसर दे रहे हैं, ठीक है। तो इसका आंसर होगा बच्चे ऑप्शन ए, इसका बिल्कुल सही आंसर है। जिन बच्चों का ऑप्शन ए आ रहा है ना वो बिल्कुल सही बता रहे हैं। नेक्स्ट, मौद्रिक नीति समिति ने रेपो रेट कितनी निर्धारित की है भाई? चार दशमलव पांच परसेंट, छह दशमलव पांच परसेंट, चार दशमलव तीन परसेंट या पांच दशमलव छह परसेंट, ये आपसे पूछा जा रहा है। इसका सही आंसर बच्चे आपको बताना है, इसका सही आंसर क्या होगा बताओ फटाफट, जल्दी से बताएंगे सभी इसका सही आंसर क्या होगा, ठीक है। बताओ इसका सही आंसर क्या होगा। सर मेरा इंक्वायरी में कॉल नहीं लग रहा है, लगे भाई कॉल तो उठा लेते हैं, कॉल करो आप, उठाया जाएगा आपका। छह दशमलव बच्चे पांच परसेंट इसका सही आंसर है। नेक्स्ट, आईपीएल में सबसे ज्यादा शतक एवं सबसे ज्यादा कैच लेने वाला खिलाड़ी कौन बना है? भाई एक ही खिलाड़ी जो सबसे ज्यादा शतक लगा सकता है, उसका नाम क्या है? किंग कोहली नाम है, किंग कोहली। तो इसका आंसर क्या होगा बच्चे? विराट कोहली इसका बिल्कुल सही आंसर है। अब आपकी मैंने बीस क्वेश्चन यहां पर करा दी हैं और इक्कीस क्वेश्चन आपके सामने। मार्च दो हज़ार चौबीस के लिए ICC player of the month किसे चुना गया है? कामिंदु मेंडिस, मया बाउचर, यशस्वी जायसवाल या विराट कोहली? इसका सही आंसर क्या होगा आप सभी को कमेंट बॉक्स में बताना है भाई, इसका सही आंसर क्या होगा। बहुत ही शानदार, जबरदस्त, लाजवाब, बेहतरीन क्वेश्चन आपके सामने और आप सभी को इसका आंसर बताना है, इसका सही आंसर क्या होगा। जल्दी से बताते चलेंगे, सेशन को शेयर करते चलेंगे, प्रत्येक बच्चे तक सेशन को पहुंचाते चलेंगे, इसका आंसर बताते चलेंगे। तो इसका आंसर होगा कामिंदु मेंडिस और महिलाओं में मया बाउचर थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व होम्योपैथी दिवस बच्चे कब मनाया गया? सात अप्रैल, आठ अप्रैल, दस अप्रैल या ग्यारह अप्रैल? मैंने आपको बताया था, बताओ कब यह होम्योपैथी दिवस मनाया गया। आप सभी को बताना है इसका आंसर क्या होगा। इसका आंसर बताते चलेंगे सभी बच्चे, इसका सही आंसर क्या होगा। यहां पर ये पूरे वीक में जो आपको मैंने पढ़ाया था शानदार तरीके से यहां पर रिवीजन चल रहा है rankers gurukul के इस प्लेटफॉर्म पर। जो ईमानदारी से बच्चे पढ़े थे वो बहुत ही शानदार तरीके से आंसर देते चलेंगे। तो इसका आंसर क्या होगा? दस अप्रैल प्यारे बच्चे, इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। बाकी सब चीजें हमने डिटेल में पढ़ रखी है। भारतीय नौसेना हाफ मैराथन दो हज़ार चौबीस कहां आयोजित की जाएगी? मुंबई, दिल्ली, लखनऊ, चंडीगढ़, कहां पर आयोजित की जाएगी ये आपसे पूछा जा रहा है। तो ये तो मैंने आपको बताया था बच्चे, दिल्ली इसका बिल्कुल सही आंसर होगा, option B is the right answer, Delhi. Next, कौन सी अकादमी के द्वारा देश के सात अलग अलग शक्ति पीठों में शक्ति संगीत और नृत्य का एक उत्सव महोत्सव का आयोजन किया जाएगा? संगीत नाटक अकादमी, शास्त्रीय संगीत अकादमी, संस्कृति मंत्रालय, इनमें से कोई नहीं। बच्चे इसका आंसर क्या होगा आपसे पूछा जा रहा है और मैंने आपको बताया था ये, इसका आंसर क्या होगा? संगीत नाटक अकादमी बच्चे सही आंसर है। नेक्स्ट, सोलहवें वित्त आयोग के सदस्य कौन बने हैं? बताओ जल्दी से, मैंने आपको क्लास में डिटेल में कराया था ये क्वेश्चन, ठीक है, बताओ इसका आंसर क्या होगा।
जल्दी से बताते चलेंगे सभी बच्चे इसका सही आंसर क्या होगा। भाई कमेंट बॉक्स में बताते चलना है इसका सही आंसर क्या होगा। सोलहवें वित्त आयोग के सदस्य आपसे पूछा जा रहा है कि सोलहवें वित्त आयोग के सदस्य कौन बने, बताओ भाई इसका आंसर क्या होगा। मनोज पांडा बच्चे इसका बिल्कुल सही आंसर है, option A is the right answer, Manoj Panda. Next है विप्रो के एमडी और सीईओ कौन बने हैं? श्रीनिवास पल्लिया, विनय कुमार, अभय ठाकुर या पीयूष आयन आनंद। तो मैंने आपको बताया था ऑप्शन ए प्यारे बच्चे श्रीनिवास पल्लिया इसका सही आंसर है। नेक्स्ट, अप्रैल 2024 में भारत और पेरू के बीच व्यापार समझौते के लिए सातवें दौर की बातचीत कहां आयोजित की गई? लखनऊ, दिल्ली, चंडीगढ़ या देहरादून? बताओ जल्दी से, बताते चलेंगे बस। इसके बाद 20 क्वेश्चन और बचे, फिर 50 में से आपको बताना है कि आपका स्कोर क्या आया है, 50 में से आपका स्कोर क्या बना है। तो बच्चे इसका आंसर होगा दिल्ली, इसका बिल्कुल सही आंसर है, option B is the right answer, Delhi. The I the idea of democracy नामक पुस्तक के लेखक कौन है? MJ Akbar, Ruskin Bond, Sam Pitroda या रोहित ढाका। इसके राइटर आपसे पूछा जा रहा है कि इसके राइटर बच्चे कौन हैं। चार ऑप्शन आपके सामने हैं और आप सभी को इसका आंसर बताना है इसका सही आंसर क्या होगा। तो मैंने आपको बताया था सैम पित्रोदा बच्चे इसका बिल्कुल सही आंसर होगा, option C is the right answer. Next, I League प्रतियोगिता 2023-24 का खिताब किसने जीता है? भाई बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे पूछा गया आई लीग प्रतियोगिता 2023-24 का खिताब किसके द्वारा जीता गया है? Shillong Lajong club, Mohammedan Sporting FC club, इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा बच्चे option B Mohammedan club, Mohammedan Sporting club के द्वारा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है अंतरराष्ट्रीय बैडमिंटन चैलेंज टूर्नामेंट 2024 में महिला एकल का खिताब किसके द्वारा जीता गया है? यह आपसे पूछा गया। मैंने आपको डिटेल में यह क्वेश्चन बताया था भाई, डिटेल में आपको पढ़ाया था, ये पढ़ाया था या नहीं पढ़ाया था बताओ जल्दी से बताओ, पढ़ाया था या नहीं पढ़ाया था? ठीक है, डिटेल में पढ़ाया गया था आपको और आप बहुत ही शानदार तरीके से आंसर बता रहे हैं। इसका आंसर होगा Anupam Upadhyay, option B is the right answer. और यहां पर हमारे कितने क्वेश्चन हो गए? थर्टी क्वेश्चन हो चुके हैं, बस बीस क्वेश्चन और बाकी हैं, स्पीड से कर लेते हैं बीस क्वेश्चन। थर्टी क्वेश्चन यहां पर हमारे हो गए। चलो थर्टी वन क्वेश्चन आपके साम-, सामने, आयरलैंड के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? बताओ। आयरलैंड के बच्चे प्रधानमंत्री आपसे पूछा जा रहा है कि आयरलैंड के प्रधानमंत्री कौन बने हैं। सेशन को लाइक करते चलेंगे भाई और क्लास को शेयर करते चलेंगे, ये काम आपको करना है। और आयरलैंड के प्रधानमंत्री आपको बताना है। बताओ आयरलैंड के प्रधानमंत्री, बताओ फटाफट के आयरलैंड के नए प्रधानमंत्री कौन बने। तो इसका आंसर क्या होगा बच्चे? साइमन हैरिस इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। जिन बच्चों ने ऑप्शन बी बताया ना वो बिल्कुल सही बता रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के राष्ट्रपति ने विश्व होम्योपैथी दिवस के अवसर पर होम्योपैथी संगोष्ठी का आयोजन कहां किया है?
मैंने आपको बताया था, सबसे पहले पढ़ा दिया था मैंने आपको ये। बताओ भाई, मुंबई, दिल्ली, पुणे या लखनऊ, क्या इसका सही आंसर होगा? आप सभी प्यारे बच्चों को इसका सही आंसर बताना है कि इसका सही आंसर प्यारे बच्चे क्या होगा। तो मैंने आपको बताया दिल्ली बच्चे इसका बिल्कुल सही आंसर है, option B is the right answer, Delhi. Next question आपके सामने, John L Jack Swigert junior 2024 पुरस्कार किसे दिया गया? जैक्सा, स्पेस एक्स, इसरो, इनमें से कोई नहीं। किसको यह पुरस्कार दिया गया यह आपसे पूछा जा रहा है। बहुत ही शानदार, जबरदस्त, बेहतरीन, लाजवाब क्वेश्चन आपके सामने है और आपको इसका आंसर बताना है, इसका सही आंसर क्या होगा। Good morning Kim king जोम, गुड मॉर्निंग बोले भाई, very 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 good morning. चलो ठीक है, उत्तर कोरिया के शासक भी इस क्लास को देख रहे हैं भाई, कितनी बड़ी बात है। इसरो का चंद्रयान थ्री मिशन जो है उसको यह पुरस्कार मिला था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत द्वारा किस दूसरे विदेशी बंदरगाह को हासिल किया गया है? सितवे बंदरगाह, चाबहार, मोरानी बंदरगाह, इनमें से कोई नहीं। बताओ इसका आंसर क्या होगा? सभी बच्चे कमेंट बॉक्स में बताएंगे इसका बिल्कुल सही आंसर क्या होगा। आप सभी को बताना है बच्चे। इसका आंसर मैंने आपको क्या बताया था, म्यांमार का सितवे बंदरगाह, डिटेल में आपको पढ़ा रखा है। नेक्स्ट, वर्तमान में दुनिया के सबसे ज्यादा बुजुर्ग व्यक्ति कौन बने हैं? ये आपसे पूछा जा रहा है। चार ऑप्शन आपके सामने। सबसे ज्यादा बुजुर्ग व्यक्ति बताओ भाई, सबसे ज्यादा बुजुर्ग व्यक्ति वर्तमान में कौन बने हैं? दुनिया के सबसे ज्यादा बुजुर्ग व्यक्ति आपको बताना है। तो ऑप्शन ए बच्चे इसका बिल्कुल सही आंसर होगा जॉन टिनिशवुड। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का पहला निजी क्षेत्र द्वारा निर्मित पृथ्वी अवलोकन उपग्रह टी सैट फर्स्ट ए किस कंपनी ने लॉन्च किया है? SpaceX, ISRO, Tata advance system limited या इनमें से कोई नहीं। तो जिन बच्चों का ऑप्शन सी आ रहा है ना, तो बिल्कुल सही आंसर बता रहे हैं, टाटा एडवांस सिस्टम लिमिटेड के द्वारा लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एशियाई बैडमिंटन चैंपियनशिप 2024 का आयोजन कहां किया जा रहा है? भारत, चीन, जापान या पाकिस्तान, कहां पर इसका आयोजन बच्चे किया जा रहा है यह आपसे पूछा जा रहा है। बताओ जल्दी से इसका सही आंसर क्या होगा। चार ऑप्शन आपके सामने है और आपको इसका बिल्कुल सही आंसर बताना है। बेहतरीन क्वेश्चन है, बताओ फटाफट जल्दी से बताएंगे सभी बच्चे इसका सही आंसर क्या होगा। ठीक है, लाजवाब शानदार क्वेश्चन आपके सामने, इसका आंसर होगा बच्चे चाइना, इसका बिल्कुल सही आंसर है, option B is the right answer. Next question, TCS world ten K marathon दौड़ के लिए किस अंतरराष्ट्रीय इवेंट एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? वैलेरी एडम्स, आयुष्मान खुराना, सचिन तेंदुलकर या विराट कोहली, किसे एम्बेसडर बनाया गया है? चार ऑप्शन आपके सामने है, बताओ इसका आंसर क्या होगा भाई। इसका सही आंसर आपको बताना है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए बच्चे, वैलेरी एडम्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें, जिम्बाब्वे देश के किस नाम से एक नई स्वर्ण समर्थित मुद्रा शुरू की है जिम्बाब्वे देश ने। ये आपसे पूछा गया है कि जिम्बाब्वे देश के द्वारा किस नए नाम से एक नई मुद्रा स्टार्ट की गई है। आप सभी को बताना है कि किस नाम से बच्चे ये शुरू की गई है। ठीक है, जोमा, जिग, मोपे या लीमा। तो इसका आंसर क्या मैंने आपको बताया, जिग बच्चे इसका सही आंसर होगा। और लास्ट क्वेश्चन है, चालीसवां क्वेश्चन आपके सामने है, इसके बाद बस दस क्वेश्चन और बचे फिर कंप्लीट हो जाएगा। विश्व भविष्य ऊर्जा शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? भारत, यूएई, सऊदी अरब या चीन? बच्चे कहां पर इसका आयोजन किया जाएगा ये आपसे पूछा जा रहा है। तो जिन बच्चों का यूएई है ना वो बिल्कुल सही आंसर बता रहे हैं, ऑप्शन बी बच्चे इसका सही आंसर है। 40 क्वेश्चन यहां पर हो गए, अब जल्दी से 10 क्वेश्चन करते हैं फिर कंप्लीट हो जाएगा अपना। इकतालीसवां क्वेश्चन ये आपके सामने। सबल इकतालीसवां क्वेश्चन है, सफल piezoelectric bone conduction hearing implant करने वाला देश का पहला अस्पताल कौन बना है? Delhi AIIMS, Pune command hospital, Rishikesh AIIMS या इनमें से कोई नहीं? इसका सही आंसर क्या होगा ये आपको बताना है। जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताएंगे इसका सही आंसर क्या होगा। बहुत ही शानदार, लाजवाब, बेहतरीन क्वेश्चन है। इसका आंसर होगा option B, Pune command hospital. Next question आपके सामने, हुरुन ग्लोबल यूनिकॉर्न इंडेक्स 2024 के अनुसार पहले स्थान पर कौन सा देश रहा है? यूनिकॉर्न के मामले में भारत तो थर्ड रहा था, इसमें तीसरे स्थान पर भारत रहा था और पहले स्थान पर बच्चे कौन रहा था? अमेरिका, और दूसरे स्थान पर चाइना रहा था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, पहली बार राष्ट्रीय महिला हॉकी लीग का आयोजन कहां किया गया? तो बच्चे आपसे पूछा जा रहा है मध्य प्रदेश, झारखंड, कर्नाटक या पश्चिम बंगाल, कहां पर इसका आयोजन किया गया यह आपसे पूछा जा रहा है। बताओ जल्दी से इसका आंसर क्या होगा। बहुत ही शानदार, बेहतरीन, लाजवाब क्वेश्चन है, आप सभी को कमेंट बॉक्स में बताना है इसका आंसर होगा Jharkhand. Option B is the right answer बच्चे, झारखंड इसका सही आंसर है। नेक्स्ट, WHO के अनुसार 2022 में सबसे ज्यादा किस देश में हेपेटाइटिस सी के संक्रमण के केस कहां मिले हैं सबसे ज्यादा? तो इसकी अगर हम बात करें बच्चे, चीन में सबसे ज्यादा केस है और दूसरे स्थान पर बच्चे भारत है, पहले स्थान पर चाइना है, आप सभी को पता है। और नेक्स्ट है अफ्रीका महाद्वीप की लंबाई तक दौड़ने वाला विश्व का पहला व्यक्ति कौन बना है? भाई कल मैंने आपको जो है गलती से इसका आंसर ऑप्शन बी बता दिया था, कल मुझसे गलती हो गई थी, ऑप्शन सी की जगह ऑप्शन बी इसका टिक हो गया था, क्योंकि दोनों में रस आ रहे, एक जूस को भी रस बोलते हैं, तो गलती से जो है इंग्लिश में मैंने देखा नहीं और गलती से ऑप्शन बी टिक हो गया था। और आपने कमेंट भी करके बताया था, मैंने कमेंट भी लिख दिया था कल की क्लास में कि कल आपको सही कर दिया जाएगा। तो बच्चे ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही आंसर है, रस कुक इसका सही आंसर होगा, ऑप्शन सी है भाई इसका आंसर क्या होगा, रस कुक प्यारे बच्चे इसका सही आंसर होगा। ठीक है, रस कुक जो है इसका सही आंसर होगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें, राष्ट्रीय महिला हॉकी टीम के कोच कौन बने ये आपसे पूछा रहा है, तो हरिंदर सिंह प्यारे बच्चे ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा, राष्ट्रीय महिला हॉकी टीम के कोच बने हरिंदर सिंह।
हाल ही में पीटर हिंग्स का निधन हो गया, इन्हें कौन सा पुरस्कार बच्चे दिया गया था? ऑस्कर पुरस्कार, ग्रैमी पुरस्कार, नोबेल पुरस्कार या भारत रत्न? बताओ इसका आंसर क्या होगा? तो बच्चे इनको नोबेल पुरस्कार दिया गया था 2013 में, फिजिक्स के क्षेत्र में इनका निधन हो गया है। ठीक है, अब इसके बाद 48वां क्वेश्चन है, मोंटे कार्लो मास्टर्स में मुख्य ड्रा मैच जीतने वाले पहले भारतीय टेनिस खिलाड़ी तो सुमित नागल बने थे, ये मैंने आपको बताया था। 48वां क्वेश्चन है आपके सामने। और 49 क्वेश्चन, किस कंपनी ने पानी पर फूड डिलीवरी सर्विस शुरू की है? जोमैटो, स्विगी, उबर या इनमें से कोई नहीं? बताओ 49 का क्वेश्चन आपको बताना है, इसका आंसर क्या होगा। ठीक है, आपको बताना है उनचासवें क्वेश्चन का सही आंसर बच्चे क्या होगा, ये आप सभी को कमेंट बॉक्स में बताना है इसका सही आंसर क्या होगा। तो मैंने आपको बताया ऑप्शन बी बच्चे स्विगी इसका सही आंसर है। और 50 क्वेश्चन की अगर हम बात करें, गुड़ी पड़वा पर्व किस राज्य में मनाया गया? बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, गुड़ी पड़वा पर्व के बारे में आपसे पूछा गया है। बताओ महाराष्ट्र, केरल, तमिलनाडु या गोवा? तो इसका आंसर क्या होगा? जिन बच्चों का ऑप्शन ए आ रहा है बिल्कुल सही आंसर बता रहे हैं महाराष्ट्र। अब आप सभी को भाई कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है, लास्ट तक बने रहना है भाई, लास्ट में मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, आप सभी को देखो कमेंट करके ये जरूर बताना है कि आपका स्कोर कितना हुआ है। ठीक है बच्चे, मैं आपको बताना चाहता हूं कि आपको ये जरूर कमेंट करके भाई सभी से मेरा विनम्र निवेदन है कि 50 क्वेश्चन में से आपके कितने सही क्वेश्चन हुए, ये सभी को कमेंट बॉक्स में बताना है 50 में से सही कितने हुए। ठीक है मेरे प्यारे भाइयों बहनों और मेरे प्यारे बच्चों, आप सभी को बताना है कि 50 में से आपके कितने नंबर आए। ठीक है, 50 में से आपको बताना है कि कितने नंबर आए। ठीक है, कमेंट करके बताना है कि सर 50 में से इतने नंबर आए और जो आपने पूरे वीक में पढ़ाया वो मुझे याद हुआ या नहीं हुआ, ये भी कमेंट करके लिखना है। ठीक है, कमेंट बॉक्स में लिखना है, कमेंट पढ़ूंगा मैं आज सभी को, आपको पता है मैं कमेंट जरूर पढ़ता हूं, प्रत्येक बच्चे का कमेंट पढ़ता हूं मैं, तो कमेंट करके जरूर बताना है। और मैं आपको बताना चाहता हूं भाई, ठीक है, rankers gurukul कैंपस स्टूडेंट्स के लिए संपूर्ण समाधान, यहां पर आपको लाइब्रेरी, यहां पर आपकी ऑफलाइन क्लासेस, यहां पर डाउट आपको टीचर बनाए बताएंगे और लड़कियों के लिए रहने की व्यवस्था अलग है। और बच्चे इस नंबर पर आप कॉल कर सकते हो seven eight three six double eight four triple zero पर और अपना एडमिशन rankers gurukul कैंपस में करा सकते हो। यहाँ पर दो तरह के बैच चलते हैं, एक तो फाउंडेशन बैच, एक सिलेक्शन बैच। फाउंडेशन बैच में एडमिशन लोगे तो आपको यहां पर जो है फाउंडेशन बैच में प्यारे बच्चे आपको पढ़ाया जाएगा ऑफलाइन क्लास में, और सिलेक्शन बैच में एडमिशन लोगे तो आपको वहां पर प्रैक्टिस कराई जाएगी, टेस्ट होंगे, लाइब्रेरी में आप आसानी से बैठ के वहां पर पढ़ोगे। यहां पर रहना खाना सब यहीं पर इस है rankers gurukul कैंपस में, तो आप इसमें अपना एडमिशन करा सकते हो। मैंने नंबर आपको दे दिया, मैं यहाँ पर ऑफलाइन भी पढ़ाता हूँ, ठीक है, यहाँ पर जो है आपको सभी टीचर्स मिलेंगे पढ़ाते हुए, ठीक है। इसी के साथ हमारी क्लास यहीं पर समाप्त हो जाती है और आप सभी प्यारे बच्चों से मेरा विनम्र आग्रह है, ठीक है, विनम्र निवेदन है, आप सभी से मेरा विनम्र निवेदन है, कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर जरूर बताएं कि आपका कितना स्कोर आया है, और ये जरूर बताएं कि आपको एक ऐसी क्लास लगी है, क्या पूरे वीक में आपको याद हुआ है चीजें या नहीं हुई है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है। ठीक है, इसी के साथ हमारी क्लास यहीं पर समाप्त हो जाती है। मिलते हैं कल, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।